तो वेलकम बैक फ्रेंड्स। अभी तक हम लोगों ने एनी पॉइंट स्टूडियो में बेसिक development की है। ओके, तो एनी पॉइंट स्टूडियो क्या है basically? Okay, so any any point studio ऐसा सॉफ्टवेयर है, ओके, जो आपके सिस्टम पे आपने डाउनलोड किया, ओके, और उसी में आपने क्या की development प्लस टेस्टिंग आपने कर ली। अभी हमने टेस्टिंग का कुछ देखा नहीं है, बट अजम्पशन के लिए बता रहा हूँ। तो एनी पॉइंट स्टूडियो ऐसा सॉफ्टवेयर है जिसको आपने आपके सिस्टम पे डाउनलोड किया और आप उस पे development और टेस्टिंग कर रहे हो, ठीक है। अब जब development और टेस्टिंग हो गई, ठीक है, तो अब आपको एक प्रोसेस करनी पड़ती है डिप्लॉयमेंट की। ओके, तो डिप्लॉयमेंट्स, डिप्लॉयमेंट मीन्स क्या होता है कि आपका जो कोड है, ओके, जो अब आपकी मर्जी के अनुसार या आपके कंपनी के मर्जी के अनुसार या जो भी रूल्स है, जो भी इंस्ट्रक्शंस आपको दिए हुए थे, उसके अनुसार ये प्रॉपरली वर्क कर रहा है, ओके, आपके लोकल सिस्टम पे, मतलब आपके खुद के कंप्यूटर पे, ओके। तो अब नॉर्मली कंपनीज में क्या होता है कि आपको आपके कोड को ऑनलाइन करना पड़ता है, ओके। ऑनलाइन करना पड़ता है मीन्स उसको ऑनलाइन आपको पब्लिश करना पड़ता है, ऑनलाइन उसको चढ़ाना पड़ता है। तो इसी प्रोसेस को डिप्लॉयमेंट कहते हैं कि जो आपका लोकल सिस्टम पे जो वर्किंग कोड है वो इंटरनेट पे अवेलेबल हो जाएगा, ओके, डिप्लॉयमेंट के बाद। अब इंटरनेट पे अवेलेबल हो जाएगा मतलब ऐसा नहीं है कि पूरी दुनिया को दिखेगा, राइट। तो आप जिस क्लाइंट के लिए काम कर रहे हो उसने कुछ अकाउंट्स परचेस करके रखे होंगे कंपनी से। जैसे अगर आपका क्लाइंट म्यूलसॉफ्ट यूज कर रहा है तो उसको एक अकाउंट डिटेल्स मिली होगी पर्टिकुलर, सो उसी में आपका एक ईमेल आईडी होगा, ओके। तो उसी तरीके से सिर्फ आप आपके क्लाइंट के क्रेडेंशियल्स के साथ उसे क्लाइंट के ऑनलाइन एनवायरनमेंट में डिप्लॉय करोगे, ओके। क्लाइंट के ऑनलाइन एनवायरनमेंट में वो कोड आपका अवेलेबल हो जाएगा, सो that आपके कंपनी में कोई टेस्टर हो तो वो उसे टेस्ट कर सके, या आगे जाके अलग-अलग इन्वायरमेंट्स होते हैं, जैसे डिप्लॉयमेंट के अलग-अलग इन्वायरमेंट्स होते हैं, तो लास्ट इन्वायरमेंट जो होता है उसको प्रोडक्शन इन्वायरमेंट कहते हैं। उसके बाद आपका कोड जो एंड यूजर्स है।
जिनके लिए उस कोड को बनाया गया है, जो उसको यूज़ करेंगे फैसिलिटी को, सॉफ्टवेयर को, एप्लीकेशन को, एपीआई को, तो वो लोग उसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो डिप्लॉयमेंट ये प्रोसेस है आपके कोड को या आपके एप्लीकेशन को एप्लीकेशन को ऑनलाइन एनवायरनमेंट में रख देना, ठीक है। तो ऑनलाइन एनवायरनमेंट में वो चला जाएगा और मैंने एक्सप्लेन किया है कि वो पूरी दुनिया को एक्सेस नहीं होगा, सिर्फ आप जो क्लाइंट को, जिस क्लाइंट के लिए काम कर रहे हो उसके एनवायरनमेंट में ही वो कोड जाएगा, ठीक है। तो तब तक आप जब डिप्लॉयमेंट हो जाएगा, अभी आप लोकल होस्ट 8081 यूआरएल करते हो, ठीक है, हेलो वर्ल्ड करते हो, ठीक है, तो आपको एक मैसेज आता है। वहां पे क्या होगा, ये जो यूआरएल है आपकी, ये यूआरएल चेंज हो जाएगी, इसके जगह पे कुछ A B C D cloud hub dot E U dot ऐसे कोई रैंडम सा एड्रेस आएगा और उसके बाद अगर आप हेलो वर्ल्ड लगाओगे तो आपको आपका आउटपुट सेम आउटपुट मिलेगा, ठीक है। ये यूआरएल कैसे चेंज होगी, क्योंकि ये यूआरएल इस तरीके से चेंज हुई है क्योंकि आप जो म्यूलसॉफ्ट में डिप्लॉयमेंट करोगे तो आप म्यूलसॉफ्ट के एनवायरनमेंट में अपना कोड डालोगे, म्यूलसॉफ्ट के एनवायरनमेंट में अपना कोड आप ये करोगे, अपलोड करोगे, ठीक है, बेसिकली अपलोड कहते हैं इसे। तो म्यूलसॉफ्ट के एनवायरनमेंट में आप अपना कोड अपलोड करोगे तो म्यूलसॉफ्ट आपको न्यू यूआरएल देगा, जिसके आगे फिर आप आपका एंड पॉइंट हेलो वर्ल्ड लगाओगे तो आपको आउटपुट मिल जाएगा, ठीक है। ये जो यूआरएल है यहाँ तक ये वाली, ये लोकल है, मतलब आपके खुद के सिस्टम की है, ठीक है। बट जब आप कहीं पे आपका कोड अपलोड कर दोगे तो आपको जो बेस पाथ है आपका वो अलग मिलेगा। तो मोस्टली म्यूलसॉफ्ट आपको आपके एप्लीकेशन के नाम के अनुसार एक यूआरएल बना के देता है और वही यूआरएल से फिर दूसरे लोग इस एपीआई को, एप्लीकेशन को एक्सेस कर सकते हैं, ओके। तो ये सब हटा देता हूँ। सो एनी पॉइंट स्टूडियो एक सॉफ्टवेयर है, आपके लोकल सिस्टम पे है, जिसमें आप डेवलपमेंट और टेस्टिंग करेंगे, ठीक है। अब जो दूसरा इम्पोर्टेंट पार्ट है वो है एनी पॉइंट प्लेटफॉर्म। तो अभी इसके पहले जो मैंने बताया कि डिप्लॉयमेंट वगैरह करेंगे हम, तो वो हम यहाँ पे करेंगे, ठीक है। तो एनी पॉइंट प्लेटफॉर्म को अभी के लिए एक वेबसाइट कंसिडर कर लो, एक वेबसाइट है जहाँ पे तुम एपीआई मैनेजमेंट रिलेटेड एक्टिविटीज करोगे, मैनेजमेंट रिलेटेड एक्टिविटीज, ओके। तो उसी में एक एक्टिविटी हो गई आपकी डिप्लॉयमेंट की, ठीक है।
तो एनी पॉइंट प्लेटफॉर्म को अभी के लिए एक वेबसाइट समझो जिसपे आप एपीआई मैनेजमेंट रिलेटेड एक्टिविटीज करोगे, उसी में से एक को डिप्लॉयमेंट एक्टिविटी समझ लो, ठीक है। तो अब क्या करते हैं, एनी पॉइंट प्लेटफॉर्म पे अपना अकाउंट बनाते हैं। तो एनी पॉइंट स्टूडियो के लिए आपने कोई अकाउंट नहीं बनाया, right? No account created by you. But any point platform को आपको यहाँ पे अपना एक अकाउंट बनाना पड़ेगा, ठीक है, अकाउंट क्रिएट करना पड़ेगा। फिर आप नेक्स्ट स्टेप क्या करोगे, आप आपके स्टूडियो को, एनी पॉइंट स्टूडियो को कनेक्ट करोगे, कनेक्ट करोगे एनी पॉइंट प्लेटफॉर्म से, ठीक है। तो वो कैसे करोगे आप, तो आप एनी पॉइंट स्टूडियो में, एनी पॉइंट स्टूडियो में आप एनी पॉइंट प्लेटफॉर्म के क्रेडेंशियल्स पुट अप करोगे। एनी पॉइंट प्लेटफॉर्म जो वेबसाइट है जिस पे आपने अकाउंट बनाया उसके क्रेडेंशियल्स आप डालोगे। क्रेडेंशियल्स बोले तो user name and password, okay. तो अभी मैं आपको बताता हूँ सो कैसे any point platform. So Google पे जाओ, वहाँ पे टाइप करो एनी पॉइंट प्लेटफॉर्म लॉगिन या साइन अप करो। यहाँ पे एक लिंक आएगी, यहाँ पे जाना है आपको, साइन अप करना है। तो मेरा अकाउंट है, फिर भी मैं एक दूसरा क्रिएट करके बता देता हूँ आपको। ओके, तो यहाँ पे आपको आपका नाम एक्सेट्रा सब डाल देना है। सो ईमेल डाल दिया, जॉब टाइटल में आप developer डाल सकते हो, स्टूडेंट डाल सकते हो, कुछ भी डालो। ये तीस दिन तक फ्री अकाउंट है। तो फिर इसमें आप यहाँ पे आपका डाल दिया आपने सारी चीजें, कंपनी में एन ए कर दो, फिर एम्प्लॉयज कम कर दिए, इंडस्ट्री एजुकेशन कर देता हूँ, फ़ोन नंबर आप। अब यहाँ पे क्या होता है, लेट से आपका अकाउंट एक्सपायर हो गया तीस दिन के बाद, क्योंकि ये तो ट्रायल अकाउंट है। तो यहाँ पे क्या करना, यूजर नेम चेंज कर देना बस, बाकी सारी डिटेल्स सेम रहेगी, ठीक है। तो मेरा एक पहले का यूजर नेम था, मैं दूसरा करके अब बनाता हूँ। यहाँ पे ओके करके आपने I am not a robot पे क्लिक करना, फिर ये एग्री करना हो करो, मत करो। फिर यहाँ पे सारा कुछ भर दिया, नंबर नहीं भरा, क्रिएट अकाउंट कर लेना। तो ये अकाउंट आपका क्रिएट हो गया, ठीक है। अभी ये थोड़ा एक दो मिनट टाइम लेगा। तो ये आपका होम पेज आ जाएगा।
सो अभी क्या करना है, ये बोल रहा कि वे ईमेल वेरीफाई करो, तो एक सेकंड कर लेते हैं। वेरीफाई करने पे जब क्लिक किया मैंने तो मुझे एक कोड आया ईमेल पे, तो मैं यहाँ पे फिल कर दूंगा तो मेरा अकाउंट बन जाएगा। ठीक है, तो अब कंफर्म हो गया। तो अब क्या हुआ, आपने कौन सी प्रोसेस की, आपने एनी पॉइंट प्लेटफॉर्म पे खुद का अकाउंट क्रिएट किया। ठीक है, अभी क्या करना है आपको, इस अकाउंट को, इस एनी पॉइंट स्टूडियो को, एनी पॉइंट प्लेटफॉर्म को आपको एनी पॉइंट स्टूडियो से लिंक करना है। तो आप यहाँ पे जाओ आपके स्टूडियो में, यहाँ पे विंडो में प्रेफरेंसेस में जाना है। प्रेफरेंस में, प्रेफरेंसेस में जाने के बाद यहाँ पे था अलग, यहाँ पे आपको आपका ऐड करना है, एक ऐड करना है। यहाँ पे, यहाँ पे आपको आपका ईमेल वो डालना है, यूजर नेम, और यहाँ पे आपको आपका पासवर्ड डालना है। ठीक है, अब यहाँ पे यूजर नेम देखो मेरा गौरव एम टू है। अब जब मैं ऐसे यहाँ पे साइन इन करूंगा तो ये आ गया और ये सिलेक्ट हो गया। तो अप्लाई एंड क्लोज कर देता हूँ। सो अब क्या हुआ, आपका जो एनी पॉइंट स्टूडियो है वो आपका एनी पॉइंट स्टूडियो आपके एनी पॉइंट प्लेटफॉर्म के साथ कनेक्ट हो गया। ठीक है, तो अभी क्या करता हूँ, एक सैंपल एप्लीकेशन जो मैंने पहले बनाया था हेलो वर्ल्ड का, उसको बना के मैं अपलोड कर देता हूँ। ओके, सो नया एप्लीकेशन बनाता हूँ एक। ओके, इसमें बस एक लिसनर लेके हेलो वर्ल्ड का एप्लीकेशन बनाता हूँ एक। तो लिसनर लिया, उसकी डिफ़ॉल्ट सेटिंग कर दी। ओके, यहाँ पे ये हैंग हो गया है। ओके, सो इसकी डिफ़ॉल्ट सेटिंग कर दी, हेलो लिख दिया। ये बेसिक मेरा एक ट्रांसफॉर्म मैसेज लाके यहाँ पे लिख देता हूँ welcome to MuleSoft. So save कर दिया। एक बार इसको रन कर लेता हूँ। अब क्या करेंगे हम लोग, हमारा जो एप्लीकेशन है ये हेलो वर्ल्ड का बेसिक जो हमने अभी के अभी बनाया है, इसको ऑनलाइन अपलोड कर देंगे। सो that क्या होगा, जिसके पास भी नई यूआरएल होगी, ओके, जो ऐसी यूआरएल हमको मिलेगी एक, ओके, ऐसी यूआरएल मिलेगी, बस उसमें ये लोकल होस्ट 8081 नहीं रहेगा, इसके जगह कुछ दूसरा कंटेंट आ जाएगा।
और आपका एंड पॉइंट जो है हेलो वो सेम रहेगा, ठीक है। तो वो जो यूआरएल है वो ऑनलाइन मिलेगी। क्यों? क्योंकि आपने म्यूलसॉफ्ट पे आपका कोड चढ़ा दिया, ओके, कोड अपलोड कर दिया, राइट। तो वो ऑनलाइन हो चुका है अब। तो वो यूआरएल आप किसी को भी दोगे तो वो पोस्टमैन से उसको हिट करके देखेगा तो उसको आउटपुट मिलेगा, ठीक है। तो अभी हम हमारा एक डिप्लॉयमेंट करेंगे और उसके बाद आप देख सकोगे कि वो यूआरएल जो नया यूआरएल है जिसको भी मिलेगा वो उसको यूज कर सकता है। तो डिप्लॉय हो गया, खत्म हो गया, लोकल पे डिप्लॉय, इसको बंद कर देता हूँ। अब डिप्लॉय करने की प्रोसेस, आप प्रोजेक्ट पे राइट क्लिक करो, एनी पॉइंट प्लेटफॉर्म पे जाओ और डिप्लॉय टू cloudhub करो। डिप्लॉय टू cloudhub के बाद एक विंडो ओपन होगी, इसमें आपको कुछ डिटेल्स फिल करनी होंगी। तो बस आपके एप्लीकेशन का नाम अभी के लिए यूनिक रखो, बाकी सारी चीज़ें सेम रहने दो, कोई चेंज मत करो। सो पहले इन्वायरमेंट सिलेक्ट करो, तो सैंडबॉक्स करेंगे। अब यहाँ पे कुछ चीज़ें आ गई, राइट। तो यहाँ पे आपको अभी के लिए कुछ भी चेंज नहीं करना है। इसको कर दो cloudhub, ओके, और इसको एक यूनिक नाम देते हैं। सो यूनिक नाम दे दिया। अभी इसको बस नीचे जाओ, डिप्लॉय एप्लीकेशन करो। तो डिप्लॉय एप्लीकेशन करने के बाद ये थोड़ा टाइम लेगा, ओके, और आपको बस देखना है कि आपका एप्लीकेशन डिप्लॉय हो रहा है या नहीं। तो यहाँ पे ये दो चार पाँच मिनट लेगा और उसके बाद आपका एप्लीकेशन ऑनलाइन डिप्लॉय होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये बहुत छोटा एप्लीकेशन था। तो आपको ये विंडो आ गई है कि deploying hello world to A to cloud hub, you may close this window at any time. मतलब ये बोल रहा है कि हमने डिप्लॉयमेंट स्टार्ट कर दिया है, आप ये विंडो कभी भी क्लोज कर सकते हो। तो मैं क्लोज कर देता हूँ और मैं ऑनलाइन चला जाता हूँ। अब एनी पॉइंट प्लेटफॉर्म में जाने के बाद मुझे एनी पॉइंट में कहाँ जाना है, रन टाइम मैनेजर में जाना है, ठीक है। रन टाइम मैनेजर में मैं जैसे ही पहुंचूंगा, इसमें मुझे एप्लीकेशंस दिखेंगे जो डिप्लॉयड है ऑनलाइन इन्वायरमेंट में, ठीक है। तो अभी यहाँ पे ये लोड हो रहा है, यहाँ पे भी सैंडबॉक्स सिलेक्ट करना है। यहाँ पे देखो आपका जो एप्लीकेशन है जो डिप्लॉय हो रहा है वो दिख रहा है, यहाँ पे देखो डिप्लॉइंग दिख रहा है। अब इसमें आपको और डिटेल्स अगर जाननी है तो उसके नाम पे क्लिक करो नाम पे क्लिक करने के बाद लॉग्स में जाओ, यहाँ पे क्या क्या हो रहा है सब दिखेगा आपको। तो पहला मैसेज है एप्लीकेशन को क्यू में रखा है डिप्लॉय करने के लिए। दूसरा मैसेज है कि एप्लीकेशन को डिप्लॉय कर रहे हैं वन वर्कर, एक वर्कर है, वर्कर बोले तो क्या होता है आगे बताऊंगा, बट एक ऐसा समझ लो कंप्यूटर है ऑनलाइन में जिस पे ये डिप्लॉय हो रहा है तो उसको वर्कर बोलेंगे, ठीक है। ऑनलाइन कोई सिस्टम, ये यूएस ईस्ट टू रीजन में डिप्लॉय हो रहा है। उसके बाद में आपका वर्कर मिल गया यूएस ईस्ट टू में, अभी उसको स्टार्ट किया है इस आईपी एड्रेस पे। अब कोई भी डिवाइस जो इंटरनेट से लिंक है उसको आईपी एड्रेस होगा बेसिकली, ठीक है। तो ये आपके cloudhub के वर्कर का आईपी एड्रेस था, ठीक है। सो अभी आपका फ्लो भी स्टार्ट हो गया सक्सेसफुली, आपका एप्लीकेशन भी स्टार्ट हो गया। अब एप्लीकेशन स्टार्ट होने के बाद मैंने बोला था आपको कि आपको नई यूआरएल मिलेगी एक, तो ये देखो ये यूआरएल मिल गई आपको, ठीक है। अब यहाँ पे क्लिक करोगे दूसरी टैब खुलेगी, कुछ आएगा नहीं, है ना, बैड गेटवे बोल रहा है। आप ये यूआरएल को कॉपी करने, यूआरएल के सामने अगर हेलो लिख दोगे, रुको, तो कुछ नहीं आएगा। ओके, एक सेकंड, पाथ चेक कर लेता हूँ सिर्फ। सो, पहली चीज तो अपन ने H T T P A P I पे development की है और यहाँ पे क्लिक करोगे तो एच टी टी पी एस दिखता है, ठीक है। तो एस हटा दो और यहाँ पे हेलो अपना सेम है, इंटर मारोगे तो ये यहाँ पे आउटपुट आपका सेव करने को बोल रहा है, ठीक है। तो ये कैंसिल कर देता हूँ, इसको कॉपी करता हूँ, इसको कॉपी करके पोस्टमैन में लाई मैंने यूआरएल, न्यू ओपन किया, यहाँ पे यूआरएल पेस्ट कर दी और सेंड सेंड करूंगा तो मुझे मैसेज आएगा welcome to MuleSoft. Okay, HTML text आया, एक सेकंड, ओके हाँ एच टी टी पी एस है ना, ये एच टी टी पी करना है, तो ये करूंगा। अब हेलो सेंड करूंगा तो मुझे मैसेज आएगा वेलकम टू mulesoft. तो इस तरीके से आज हमने देखा कि एनी पॉइंट प्लेटफॉर्म क्या होता है, उसमें अकाउंट कैसे बनाते हैं, अकाउंट बनाने के बाद एनी पॉइंट प्लेटफॉर्म को एनी पॉइंट स्टूडियो से कैसे जोड़ते हैं, उसके बाद हमारा जो कोड है उसको ऑनलाइन हमारे अकाउंट में कैसे अपलोड करते हैं, उस प्रोसेस को डिप्लॉयमेंट कहते हैं।
डिप्लॉयमेंट के बाद जो न्यू यूआरएल बनती है उसको कैसे यूज़ करते हैं। सो आपको ये डिफरेंस समझ में आ गया होगा। आपकी जो पहले की यूआरएल थी वो ऐसी थी, लोकल होस्ट कोलन 8081 और आपका पाथ था हेलो। ये आपके लोकल सिस्टम की यूआरएल थी इसलिए ऐसी थी। ये जो पार्ट है ये आपको म्यूलसॉफ्ट ने दिया है इसीलिए ये अलग है। अब इसमें आप देख लो, ये तो आपके एप्लीकेशन का नाम है, ये रीजन है जहाँ पे वो डिप्लॉय हो रहा है यूएस ईस्ट 2, और ये cloudhub आपका एक म्यूलसॉफ्ट का प्लेटफॉर्म है जिस पे डिप्लॉयमेंट एक्टिविटीज होती है। तो ये आपकी लोकल यूआरएल थी, ये cloudhub ने दी वो यूआरएल है, और आपका पाथ तो एंड पॉइंट्स तो आपके सेम है, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको समझा होगा। आप लोग भी डिप्लॉयमेंट करके देखो और अगर कोई इश्यूज आते हैं तो कमेंट करो। Thank you.